हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि Class 12th के बच्चों को कब तक अपना Syllabus ख़त्म कर लेना चाहिए फेज़ वाइज मैनर में, जिससे वो बोर्ड एग्ज़ाम्स में भी अच्छा कर सके और अगर वो IIT JEE और NEET की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी अच्छा कर सकें। तो उसकी एक टाइमलाइन टाइप की मैं आप लोगों को बताऊंगा और ये टाइमलाइन फॉलो करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि Class 12th में आप देखिए कि Class 12th में आपको सिर्फ 12th का ही Syllabus complete नहीं करना है। चैलेंज ये भी है कि आपको क्लास 11th का Syllabus रिवाइज भी करना है और ये सब आपको करना है एक टाइमलाइन में। क्योंकि देखिए ऐसा कि क्लास 11th में तो अक्सर क्या होता है कि लोगों का Syllabus ही जनवरी फरवरी तक चल रहा होता है और वो जब वो मार्च में उनके स्कूल में एग्जाम्स आते हैं तब वो रिवाइज करने बैठते हैं, तो ये काफ़ी लेट लतीफ़ टाइप वाला मामला है। आप Class 12th में इस तरीके से नहीं कर सकते। अब अगर आप Class 12th में मार्च में Syllabus complete करेंगे तो जो प्री बोर्ड्स होते हैं दिसंबर में उनका क्या? तो दूसरी जो प्रॉब्लम है वो ये भी है कि प्री बोर्ड्स स्कूल्स में नवंबर दिसंबर में स्टार्ट हो जाती हैं, जहाँ पे आपको 12th का पूरा Syllabus तो करना ही करना होता है। अच्छा, उससे भी पहले एक और चीज़ है कि आपने JEE Mains सबको मालूम है कि जनवरी में और अप्रैल में दो बार होता है, तो जनवरी वाले सेशन के बहुत पहले आपका 12th ही नहीं 11th भी कंप्लीट होना चाहिए। तो 12th भी कंप्लीट करना है, 11th भी कंप्लीट करना है। बाकी आप अगर आप NEET देने जा रहे हैं तो NEET नॉर्मली मई में होता है, बट अगले साल से जब NEET साल में दो बार होगा, एक बार जनवरी या फरवरी में, फिर उसके बाद अप्रैल या मई में, तो उसमें भी आपको दिसंबर से पहले 11th भी रिवाइज करना है। तो मैं मान के चल रहा हूँ कि NEET और JEE Mains दो बार हो रहे हैं और आपको 12th और 11th दोनों रिवाइज करना है, क्योंकि आप बोर्ड से कुछ ज़्यादा करना चाहते हो। बोर्ड भी आपको करना है, बस बोर्ड से कुछ ज़्यादा करना है। तो देखिए उसके लिए स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, उसके लिए मैं आपको पहले जनरल स्ट्रेटजी बता दूं। जनरल स्ट्रेटजी ये है कि आपका जो पूरा Syllabus है वो सितंबर, अगस्त सितंबर तक, सितंबर में मान के चल रहा हूँ, सितंबर तक आपका 12th का Syllabus complete हो जाना चाहिए। सितंबर के बाद अक्टूबर नवंबर ये आपको टाइम 11th के रिवीजन में देने हैं। जब आप दिसंबर में आओगे तो आपके प्री बोर्ड्स चल रहे होंगे, तो आप फिर से 12th को एक बार और रिवाइज करके आप प्री बोर्ड पे फोकस करो। जनवरी में, जनवरी तक आते आते आपने 12th पढ़ लिया है सितंबर तक, अक्टूबर नवंबर आपने 11th का Syllabus complete कर लिया है, और दिसंबर में जब आप आओगे तो आपने 12th के फिर से प्री बोर्ड एग्जाम दिए। फिर जनवरी जो होगा नेक्स्ट ईयर का, उस समय आप 12th और 11th के दोनों के कंबाइंड Syllabus पे रिवीजन पे भी फोकस कर रहे होगे, और उस समय आप जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स होंगे जेई के, NEET के, वो भी आप लगा रहे होगे, और जेई और NEET का जो फर्स्ट फेज होगा वो देने जा रहे होगे। अगर NEET साल में दो बार होता है तो उसके बाद मतलब जेई का तो खैर जनवरी का सेशन आ ही गया होगा। तो ये स्ट्रेटजी आपको फॉलो करनी है। और इसको अगर मैं टॉपिक वाइज बताऊं तो कैसे देखो आपको करनी है। ये मैंने मैथ्स का Syllabus दिखाया है, मैंने सारे चैप्टर के नाम नहीं लिखे हैं, उनको टॉपिक्स में बांट दिया है, मतलब चैप्टर्स को group of clusters of topics में मैंने बांट दिया है। तो अगर हम लोग बात करें इसमें क्या हम लोगों को स्ट्रक्चर रखना चाहिए, तो देखिए इसमें स्ट्रक्चर हमको ये रखना चाहिए क्योंकि हमें अपना स्लैब Syllabus जो है वो सितंबर तक कंप्लीट कर लेना है। तो सितंबर तक कंप्लीट करने के लिए अगर अप्रैल अभी चल रहा है तो अप्रैल में आपका रिलेशंस एंड फंक्शन हो जाना चाहिए, मई में आपका अलजेब्रा और काफ़ी हद तक कैलकुलस हो जानी चाहिए। कैलकुलस बड़ा टॉपिक है तो मई के साथ साथ मई में भी होगा और जून में भी होगा। जुलाई अगस्त में लीनियर प्रोग्रामिंग और प्रोबेबिलिटी ये कंप्लीट हो जाना चाहिए और सितंबर से फिर आप आगे बढ़ सकते हो। देखिए Class 12th का जो Syllabus है वो क्लास 11 से डिलिबरेटली कम रखा गया है। तो जो मेन आपके जो टॉपिक्स हैं, जो कैलकुलस मेन टॉपिक है, ये आपकी चलेगी, आपकी मई जून ये दो महीने ले सकती है। अलजेब्रा मैंने आपको बोला ये एक बड़ा और इम्पोर्टेंट टॉपिक रहेगा। तो प्रोबेबिलिटी बाद में एक टफ टॉपिक है, ये आप थोड़ा सा स्ट्रेच कर सकते हो। ये मैंने अगस्त बताया तो अगस्त से सितंबर तक ये स्ट्रेच हो सकती है। बाकी मेन जो आपके टॉपिक्स हैं अलजेब्रा कैलकुलस, इनको आपको कोशिश करनी है कि मई जून तक हो जाए। अगर आपका कैलकुलस जून तक हो जाता है तो वेक्टर थ्री डी छोटा है, लीनियर प्रोग्रामिंग छोटा है, प्रोबेबिलिटी छोटा है, अच्छा है, इंटरेस्टिंग है, टफ भी है, बट जो मेन आपके मतलब वाइडर विड्थ वाले टॉपिक है वो अलजेब्रा और कैलकुलस है, इनको आप कोशिश करिए कि जून तक हो जाए। आगे बढ़ते हैं, बायो में आते हैं। बायो में भी Syllabus 12th का 11 के रिस्पेक्टिवली अगर देखा जाए रिलेटिवली तो बहुत कम है। आपको कोशिश करना है कि जो आपका रिप्रोडक्शन है, ये रिप्रोडक्शन आपका अप्रैल में ख़त्म हो जाए, जेनेटिक्स मई में ख़त्म हो जाए, बायोलॉजी एंड ह्यूमन वेलफेयर ये आपका बहुत छोटा सा टॉपिक और बहुत सिंपल सा टॉपिक है तो इसमें बहुत ज़्यादा नहीं है, इसको भी मई जून के भीतर ही ख़त्म कर लीजिए। बायोटेक्नोलॉजी भी मई जून के भीतर खत्म कर लीजिए। जुलाई अगस्त में इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट खत्म कर लीजिए। इसमें जो 12th की बायो में जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा वो जेनेटिक्स है, इसको कोशिश करिए जेनेटिक्स और रिप्रोडक्शन, ये अप्रैल मई का फोकस आपका जेनेटिक्स और रिप्रोडक्शन होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, फिजिक्स में आते हैं। फिजिक्स का देखिए ऐसा है कि जो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और करंट इलेक्ट्रिसिटी है, ये आपका फोकस होना चाहिए अप्रैल के लिए। आपको अप्रैल में इलेक्ट्रोस्टैटिक्स खत्म कर लेनी है, करंट इलेक्ट्रिसिटी आपको मई में, मई में कर लेनी है। मई में आप मैग्नेटिज्म में भी मूव कर जाएंगे और magnetism, effects of current and magnetism में वैसे तो पांच चैप्टर हैं, moving charge and magnetism, magnetism and matter, EMI, AC और ईएम वेव। तो शुरुआत के जो दो हैं वो मई तक हो जाने चाहिए। अगले जो तीन है, जो ईएमआई और एसी यहाँ पे दे रखे हैं, ये आपके जून में हो जाना चाहिए। ईएम वेव्स भी मैं मान के चल रहा हूँ जून में हो जाना चाहिए। ऑप्टिक्स बड़ा है, दो ही चैप्टर है बट उसमें काफी एक कुछ है पहले चैप्टर ही ऑप्टिक्स में, तो ये जुलाई का फोकस होना चाहिए। मॉडर्न फिजिक्स पूरी की पूरी जुलाई अगस्त, अगस्त में कंप्लीट हो जानी चाहिए। मॉडर्न फिजिक्स छोटे चैप्टर तो बहुत सारे हैं, dual nature, atom, nucleus, semiconductors और कम्युनिकेशन, बट ये बहुत छोटे छोटे चैप्टर हैं तो इनको आपको अगस्त में खत्म कर लेना है। केमिस्ट्री में आते हैं, केमिस्ट्री में सॉलिड स्टेट सॉल्यूशन ये अप्रैल में हो जाना चाहिए। Electrochemistry, chemical kinetics, surface chemistry मई में हो जाना चाहिए। फिर इनऑर्गेनिक स्टार्ट हो जाएगी, ये तो खैर फिजिकल केमिस्ट्री था। इनऑर्गेनिक जब स्टार्ट होगी तो आपको अप्रैल मई का मैंने बता दिया है, जून में आपको इनऑर्गेनिक रट लेनी है एनसीईआरटी से। June isolation of elements, P block element, D N F block, coordination compounds, ये आपको पूरी की पूरी इनऑर्गेनिक आपको जून में कर लेनी है। जुलाई में आप ऑर्गेनिक पहुंच जाएंगे, halo alkanes and halo arenes, alcohol, phenol, ether, ये आपने जुलाई में कर लिया। इसमें आप ऑर्गेनिक में और आगे बढ़ गए, aldehyde, ketone, carboxylic acid, organic compounds containing nitrogen, और सितंबर में बचा कुचा बायोमोलिक्यूल्स, पॉलीमर और केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ, ये आपने अगस्त सितंबर में खत्म कर लिया। और सितंबर में आपको वैसे ही ट्वेल्थ का Syllabus पूरा रिवाइज करना है। तो ये मैंने आपको टॉपिक वाइज सारी चीज़ें बता दी, फिजिक्स की, केमिस्ट्री की, मैथ्स की, बायो की। और कोशिश मैंने आपको क्या रखी है, फिर से बता रहा हूँ, कोशिश आपको ये करनी कि अगस्त तक Syllabus खत्म, सितंबर में ट्वेल्थ का रिवीजन, अक्टूबर नवंबर इलेवेंथ का रिवीजन, दिसंबर में प्री बोर्ड आप दीजिए पूरे फोकस के साथ ट्वेल्थ को रिवाइज करने, क्योंकि बोर्ड में मार्क्स भी अच्छे लाने हैं। फिर जनवरी में इलेवन ट्वेल्थ के प्रीवियस ईयर के पेपर्स, पेपर्स लगाइए, जेईई और NEET जो भी आपका रेस्पेक्टिव एग्जाम हो उसको। फिर अगले वाले के लिए फिर मल्टीपल टाइम्स रिवीजन, क्योंकि अल्टीमेट जो, जो नंबर या रैंकिंग है वो आप देख लीजिए रिवीजन से और प्रैक्टिस से ही बननी है। तो जनवरी के बाद जो भी आपका दूसरा सेट हो अप्रैल या मई में एग्जाम का, उस समय तक सिर्फ रिवीजन और प्रीवियस ईयर के question paper as many as mock paper आपको सॉल्व करने चाहिए। Thank you. और अगर आप चाहें तो puchoto ऐप डाउनलोड कर लें, उसमें प्रीवियस ईयर के पेपर भी दे रखे हैं और कुछ मॉक पेपर मैंने डाल रखे हैं, अभी तो कम सेट डाल रखे हैं, बट विद इन मंथ्स में काफ़ी सारे सेट डाल दूंगा। आप फ्री जाके वहाँ पे test paper, full length paper, जैसे एग्जाम लाइक सिनेरियो में आप उनको अटेम्प्ट कर सकते हैं।